15 नवंबर 2021 एस्ट्रोनोट्स को खबर मिलती है कि शायद अगले कुछी घंटों में ISS किसी खराफ सेटलाइट से टकरा सकता है सेफटी को ध्यान में रखते हुए वार्निंग दी जाती है कि सभी एस्ट्रोनोट्स कुछ समय के लिए ISS के बहारी हिस्से से जुड़े रिटर्न कैपसूल्स के अंदर चले जाए शुक्र है कुछ ही घंटों बाद ये खत्रा टल जाता है आज ISS बुरी तरह सेफ है लेकिन ये घटना ठीक वैसी हो सकती थी जैसा आपने हॉलिवोड फूरी ग्रेविटी में देखा होगा हम सब अकसर इस्पेस एजेंसी द्वारा अंदरिक्ष में सेटलाइट चोड़े जाने की खबरे सुनते हैं लेकिन वर्किंग कंडिशन में भरबूर उप्योग होने के बाद डेट सेटलाइट्स को रिमूव करने का कोई प्रॉपर प्लैन इस्पेस एजेंसी के पास नहीं होता जिसके कारण आज लगबर तीन हजार से ज़्यादा इनेक्टिव सेटलाइट्स का वेस्ट मेटेरियल अपने ओर्बिट पर चकर लगा रहा है और तूसरे ऑबजेक्ट से टकरा कर नए कच्रे को पैदा करता है जो इस्पेस इस्टेशन या एस्ट्रोनोट्स की जान पर खतरा बन सकता है इसे हम कैसलर सिंड्रोम कहते हैं जरूरत है इस्पेस एजेंसिस की दौरा एक प्रॉपर प्लैनिंग जिससे की सेटलाइट के डेड होने पर उसे और्मिक से रिमूव किया जा सके वरना कहीं ऐसा नहोगी नहीं उचाईयों को छोती मानवता नहीं तरक्की के जाल में फज़ जाएगा